दोस्तो इस लिस्ट में जितना भी fail student है हमने उन सभी के cell को पहले से highlight कर रखा है हमें इन सभी fail student के marks में 5 number grace marks देना है और final result वाले column में जो pass student है उनका जो marks है वही marks show करवाना है और जो fail है उनके marks में 5 number अलग से add करना है तो यहाँ पर हम type करेंगे equal to if bracket open करेंगे और logical test में marks वाला cell select करेंगे और logical testing के लिए हम यहाँ पर less than 30 tap करेंगे कि अगर इस cell में 30 से कम number है तो true value में marks वाला cell select करके plus का sign देके यहाँ पर 5 number दे देंगे कॉमा लगाएंगे और false value में अगर 30 से ज्यादा number होगा तो इसी marks को return करवाना है इस cell को select करके bracket close और enter करेंगे और इसे drag कर देंगे तो देखेंगे कि जो pass student है उनका जो marks है वही marks शो करेगा और जो fail student है उनके marks में 5 number एड़ हो चुका है दोस्तो वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को subscribe, वीडियो को like और share कीजिए